परिचय अपनी कारियों के आधार पर जन्तु उतक चार प्रकार के होते हैं। एपिथीलियमी उतक, संयोजी उतक, पेशिय उतक तथा तंतरिका उतक। उदेश्य इस पाट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। जन्तु उतकों को परिभाशत करना। जन्तु उतकों के प्रकारों को पहचानना। एपिथीलियमी उतकों के गुणों को समझना। एपिथीलियमी उतकों के प्रकारों को जानना। एपिथीलियमी उतकों के कारियों को जानना। संयोजी उतकों के गुणों को समझना। संयोजी उतकों के प्रकारों को जानना, पेशिय उतकों के प्रकारों को पहचानना, पेशिय उतकों के कारियों को जानना, तंत्रिका उतकों के प्रकारों को पहचानना, तंत्रिका उतकों के प्रकारों को पहचानना, तंत्रिका उतकों के प्रकारों को पहचानना, तंत्रिका एसे उतक जो कि शरीर के अंगों को बाहर से ढगते हैं तथा खोखली अंगों को अंदर से रेखित करते हैं, एपिथीलियमी उतक कहलाते हैं. हाँ, अंकिता, एपिथेलियमी उतक की कोशिकाएं एक दूसरे से कसकर सटी होती हैं, तथा एक अनवरत परत का निर्मान करती हैं. इन कोशिकाओं की मध्य अंतरा कोशिका स्थान तथा मैट्रिक्स नहीं पाया जाता। एपिथेलियमी कोशिकाएं तवचा, मुख गुहां के अस्तर पर आहार नली, व्रिक्य नली, फेफडे तथा ग्रंथियों में पाय जाती हैं. एपिथेलियमी उतकों की प्रकार कोशिकाओं के कारियों को तथा उनकी आखृतियों के आधार पर एपिथीलियमी उतकों को पाँच प्रकारों में वर्गी क्रित किया गया है शलकी एपिथीलियम, घनाकार एपिथीलियम, स्थमाकार एपिथीलियम, ग्रंथिया या ग्रंथिल एपिथीलियम, पक्षमाभी एपिथीलियम शल्की एपिथेलियम पतली चप्टी आनियमित आकार वाली कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं जो की फर्ष की टाइल्स की तरहा परस पर फिट होकर एक सघन उतक का निर्मान करती है ये गुहाओं तथा रक्त वाहिकाओं के अस्तरों तथा जीफ एवं तवचा के कवर में पाय जाते हैं इन्हें फुटपाथ यानि तेव्मेंट एपिथेलियम के नाम से भी जाना जाता है घनाकार एपिथेलियमे कोशिकाओं घन से आकार की होती हैं वे अनुभा, काट, करने पर वर्ग की भाती प्रतीत होते हैं किन्तु मुक्त सतह पर शट कोन की भाती देखते हैं वे व्रिख्य नलिकाओं, थाइरोइट पटिकाओं, लार ग्रंथियों, श्वेद ग्रंथियों तथा बहिश्रावी ग्रंथियों में पाय जाती हैं आधार पर स्थित होते हैं। ये पेट के अस्तर, छोटी आंत, व्रिहदांत्र, पित्ताशय तथा श्लेमा जिल्ली वाले अंडवाहिनी में पाए जाते हैं। ग्रंथियों में पाए जाते हैं। क्या आप जानते हैं कि कुछ स्थंबागार या घनागार कोशिकाओं में मुक्त सीमा पाए जाते हैं। एपित्यलिमी उत्तकों के कार्या। अवशोशन तता श्रावन होता है। ग्रंथियों एपित्यलियम का मुक्यकार इन ग्रंथियों से श्रावन करना होता है। पक्षमा भी एपिठेलिम की पक्षमों की गती से ठोस पदार्थों को गुहा द्वारा एक दिशा में चलन होता है। संयोजी उत्तक विभिन अंगु तथा उनके भागों को परसपर बांधे रखने का कार्या करते हैं। सन्योजी उत्तकों की कोशिकाएं जीवित एक दूसरे से अलग कम जुड़ी तथा संख्या में बहुत कम होती है। जैल संदरश अंतरा कोशिक पदार्थ जोकी आधात्री मैट्रिक्स कहलाते हैं, सन्योजी उत्तक का मुख्य भाग बनाता है। आधात्री की प्रकृती तंतु मै होती है, तथा ये अन्य उत्तकों को बांधे रखता है। संयोजी उत्तकों की प्रकार माधुरी, क्या तुम जानती हो कि जन्तियों में संयोजी उत्तक कितने प्रकार के होते हैं? हाँ, जन्तों में पांच प्रकार की संयोजी उत्तक पाए जाते हैं। कोलेजन तन्तों पाए जाते हैं। सघन नियमित संयोजी उत्तक में तन्तों तथा कोशिकाई सघन प्रकार से एक क्रम से लगी होते हैं। सघन नियमित संयोजी उत्तक कंडरा तथा स्नायू का मुख्य घटक होता है। एक बड़ी बुंद होती है। जानने के लिए चलो। एक क्रिया कलाप करते हैं। मैंने एक स्लाइट पर एक बूंद रक्त की डाली है। तथा अब सुक्ष में दर्शी के अंतरगत इसका पर्यवेक्शन करती हूं। हम लाल रुधिर कोशिकाउं या रक्तानू इरिथ्रोसाइट, श्वेत रुधिर कोशिकाउं या श्वेतानू, ल्यूकोसाइट तथा पट्टी काणू प्लेटलेट को देख सकते हैं। प्लास्मा रुधिर का कुल 55 प्रतीशत भाग बनाता है। प्लास्मा इक जटल तरल है जिसमें अकार्बनेक लवन तथा कार्बनेक बदार्थ जैसे अल्बिमीन, ग्लोबिलिन तथा फिब्रोनोजन ग्लुकोज, अमीनो अम्ल, वसा, विटमिन एंजाइम, हॉमोन तथा तेज्य प्रदार्थ जैसे यूरिया तथा यूरिक अमल पाए जाते हैं मानव लाल रुधिर कोशिकाए गोल उभया बतल यानि वाईको नकीफ तथा संख्या में अधेक होती है इन भी लोह यूक्त जटल प्रोटीन हिमोगलोबिन पाए जाती है जिसके कारण इसका रंग लाल होता है श्वेतानो यानि ल्यूकोसाइट अमीबिया केंद्रक यूक तथा श्वेत होते हैं वे आकार में बड़े किन्तु संख्या में कम होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं अकन कोशिकाए यानि एग्रेन्यूलोसाइट बिना कन योक्त तथा बिना लोब्योक्त केंद्रक वाले होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं मोनोसाइट तथा लिम्फोसाइट कन कोशिकाई ग्रेनियोलोसाइट में क्रोशिका द्रव्य कन तथा लोब्योक केंद्रक पाया जाता है। ये तीन प्रकार के होते हैं। नूट्रोफिल, असिटोफिल तथा बेसोफिल। रुधिर पट्टी काणू प्लेटलेट छोटे अकेंद्रिकिय बणी अस्थी मज्जा की कोशिकाई जिनहें मेगा केरियोसाइट कहते हैं के बिखंडन से बंदी है। संयूजी उत्तकों के कार्या। एरियोलर संयूजी उत्तक के सहायक उत्तक हैं तथा ये देह गुषा में स्थित अंगों के मध्य ताकिंग उत्तकों का कार्य करते हैं। ये आघात के पस्चात उत्तकों की मरम्मत करता है। विश्वों से लड़ता है तथा तवचा के नीचे स्थेत पेशियों को स्थेरता प्रदान करता है। सघन नियमित संयोची उत्तक जोड़ों को मस्बूती प्रदान करता है तथा साधारन गधी के अनुमती देता है। माधुरी, क्या तुम जानती हो कि सनायों में अत्याधे खिचाव के कारण मोचाती है? वसा एरिपो संयोची उत्तक वसा को संचित करता है। शरीर तथा पैरों को आकरती प्रदान करता है। अंतरंग अंगों को नियमित आकार देता है। व्रिको तथा नेत्र गोलकों को के आसपास आघात को अवशोशित करने वाले गद्दे की भाती कार्य करता है तथा इंसुलेटर की भाती भी कार्य करता है। अस्थि माई कंकाल संयोजी उत्तक अंततह कंकाल का निर्मान करता है। शारिरिक अंगों को सहायता तथा लचीलापन प्रदान करता है। मुख्य अंगों को सुरक्षित रखता है तथा क्याल्शियूम एवं फॉस्फेट को संचित करता है। तरल संयोजी उत्तक पूरे शरीर के उत्तकों को पोशित तत्मों, हॉर्मून तथा विटामिन का परिवहन करते हैं। तथा पूरे शरीर को उत्तकों से उत्सरजी पदार्थों को यक्रित तथा व्रिक्क तक ले जाता है। पेशिय उत्तक पेशिय उत्तक अनियमित कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं, जिन्हें पेशिय तन्तु कहते हैं पेशियों में विशेश प्रोटीन पाई जाती है, जिन्हें संकुचन शील प्रोटीन भी कहते हैं जब ये प्रोटीन सिकुडती है या संकुचक तथा शिथिल होती है तब गती होती है पेशिय उत्तकों के प्रकार अंकिता स्थिती सनरचना तथा कारे के आधार पर पेशिय तंदू तीन प्रकार के होते हैं रेखित पेशि, चिकनी पेशी, काडDIC यानी रिदेक पेशि रेखित पेशियां पैर, जीब, उदर, भिधी, ग्रसनी तथा ग्रसिका में पाई जाती है इन में एक के बाद एक हलके तथा गहरे रंकी रेखाएं या धारियां पाई जाती है ये लंबी बेलानाकार, शाखा रहे तथा बहुनाभिय होती हैं। ये पेशिया हमारी इच्छा के अनुसार गदी मान होती हैं। अतह इन्हे एच्छिक पेशिया भी कहते हैं। चिकनी पेशिया आमशे की भित्यों, आंत्र, रक्त नलिकाउं, आंक की आईरिश तथा गर्भाशे में पाई जाती हैं। याकार में छोटी, एक केंद्रिकाय तथा तरकु रूपी होती हैं। एवं परोतों के रूप में व्यवस्थित होती हैं। ये पेशिया हमारी चिक पेशिया भी कहते हैं। कार्डिक यानि रिदेक पेशिया रिदय के मायो कार्डियम में पाई जाती हैं। वे रेखित तथा चिकनी दोनों तरह की होती हैं। रिदेक पेशिया शाखित रेशों से मिलकर बनी होती हैं। ये शाखाई परस पर मिलकर एक जाल का निर्मा प्रतेक रेशा सारको लेमा द्वारा घिरा होता है तथा इसके अंदर एक मध्य में केंद्रक तथा अनुर्धेरिय मायो फाइब्रल के साथ सारको प्लास्म पाया जाता है अंतर राकुशिक स्थान अधिक मात्रा में पाये जाने वाले धीले संयोजी उत्तक द्वारा भरे र रहते हैं। रहते हैं। रहते हैं। कोशिका काई, सायोटिन, दूमराक्षय तथा तंत्रिकाक्ष, एकसान। सायोटिन या कोशिकाई में एक मध्य केंद्रग तथा कोशिका द्रव्य पाया जाता है। जिसमें गहरे रंजित कण पाय जाते हैं, जिनहें निसेल ग्रैन्यूल कहते हैं। दैन्रोन छोटी प्रक्रियाए होती हैं, जोकि सायटोन या कोशिका काई से निकल कर आगी चल कर दूमराक्षय में शाखित हो जाती हैं। तंत्रिकाक्ष एक से व्यास की एकल लंबी बेलन नुमा प्रक्रिया है। तंत्रिकाक्ष सिरे पर पतली शाखा बनती है। प्रतेक शाखा एक फुली हुई सनरचना जिसे सिनेप्टिक पूठिका कहते हैं, में जाकर मिलती है। तंत्रिकाक्ष को तंत्रिका तंतु भी कहते हैं. एक एकल तंत्रिका तंतु की लंबाई एक मीटर होती है. तंत्रिका उत्टुकों के कार्य यह दुम्राक्ष उद्दीपनों को ग्रहन करता है तथा तंत्रिकाक्ष उद्दीपनों को कोशिका काय से दूर ले जाता है. क्रिया कलापों का एक मार्ग होता है। क्या आप जानते हैं? जन्तों में सर्व प्रथम एपिथीलियमी उत्तकों का विकास हुआ था। एपिथीलियमी उत्तत सबसे सरल प्रकार के उत्तक होते हैं। शरीर के कुल भार का 40% रेखित पेशियां बनाती हैं। लाल अस्थी मज्जा में हीमो साइटोप्लास्ट विकसित रुधीर कोशिकाओं को जन्देते हैं। मानव शरीर में लगभग 6.8 लीटर रक्त पाया जाता है। अस्थी शरीर का सबसे कठोर उत्तक है। जबकि रुधिर सबसे मुलायम उत्तक है। सारांश आये, हमने जो कुछ सीखा है उसे संशेप में दोहराएं। जन्तों उत्तकों को एपिथेलियमी उत्तक, सन्योजी उत्तक, पेश्य उत्तक, तथा तंत्रिका उत्तक में वर्गिक्रित किया जाता है। कारियों तथा उनकी आकरितियों के आधार पर एपिथेलियमी उत्तकों को शलकी, घनाकार, स्थमबाकार, ग्रंथिय तथा पश्मा भी एपिथेलियम में वर्गिक्रित किया गया है। हमारी शरीन में विभिन प्रकार के सन्योजी उत्तक जैसे की एरियोलर, वसामय, एडिपोस, अस्थी, कंडरा, स्नायू, उपास्थी तथा रग्त आदी पाए जाते हैं। रेखित, च्रिकनी, कार्डिक यानि रिदैक तीन प्रकार के पेश्य उत्तक होते हैं। तंत्री का उत्तक तंत्री कोशिका यानि न्यूरॉन से बना होता है, जो की उद्धी पनों को ग्रहन तथा उसका समवहन करता है।